असलाम वालेकुम मैं हूँ साबा और आज हम पढ़ने जा रहे हैं प्रोटीन सिंथेस्जिस लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से कबल मैं आपको ये बता दिना जाता हूँ कि आज हम कौन कौन से टॉपिक्स कबल करेंगे सबसे पहले हम आज पढ़ेंगे प्रोटीन सिंथेस्जिस यानि प्रोटीन बनती कैसे है निसरे टॉपिक के है कि प्रोटीन बनती कहा है और तीसरे टॉपिक के है कि इसमें कौन से प्रॉसिस इंवाल से आप लोगों से गुजारिश थी कि अगर आपको वीडियो पसंद आये तो लाइक का बटन दवाईए और दूसरी बात कि आपको किस टॉपिक पर अगली वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बताईए कि आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए ताके मैं उस पर वीडियो प्लोड करें और तीसरी बात ये कि इस जगा पर यहां पर यूट्यूब का एक आइकन बना वागा उस पर किलिक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए टॉटीन सिंटेसिस स्टार्ट करने से पहले हमें एक एक्जेंपल को समझ देना चाहिए किसी भी एजन्सी में एजेंट्स किस तरह काम करते हैं ठीक है यह इसके पास को इंफ़ूमिशन इस को अपने process को आ पहूंचा सकता है ठीक है तो इस इंफ़ूमिशन को कोड करेगा और message के जरिए अपने groups तक पहूंचाएगा अब वो मैसेज उनके गुरूप तब पहुशेगा और उनके गुरूप के पास इसको डी कोड करने के कुछ फॉर्मूलेंगे जिसकी मदद से वो इस इन्फॉर्मिशन को मतलब इस कोड को डी कोड करेगा और उसमें मौजूद इन्फॉर्मिशन के मताबग एक्शन परफॉर्म करेगा बिलकुल इसी तरह प्रूटेन सिंतेसिसम होता है कि आपके डी ने के पास वो इन्फॉर्मिशन मौजूद है जो आके जाकर प्रूटेन बनाएगी अब वो इन्फॉर्मिशन डी ने आगे पहुचाता है साइटोपलाजम तक क्योंके डी ने खुद नूक्लियस में मौजूद है और प्रूटेन बनते है रैबोजोम में और रैबोजोम से साइटोपलाजम में तो जो इन्फॉर्मिशन डी ने के पास है वो आपको इन्फॉर्मिशन रैबोजोम से पहुचानी है अब डी ने क्योंके सेल के नूक्लियस सेरी कलने ही सकता तो वो अपनी इन्फॉर्मिशन किसी ना किसी जरीय से साइटोपलाजर में मौजूद रैबोजोम से अब वो RNA, messenger RNA है, यानि messenger RNA में DNA के information मुझूद है, अब वो DNA information messenger RNA में code कर दिता है, messenger RNA DNA के information carry करता है, और cell के nucleus ते निकल कर cytoplasm में आता है, और ribosome पर जाकर attach हुए आता है, और ribosome और transfer RNA मिलकर messenger RNA मौझूद DNA के information को decode करते हैं, और उसके मताबिक action perform करते हैं, DNA के information में कहता, DNA के information असल में protein synthesis के बारे में है, यानि के DNA में जो information थी, वो protein बनाने की अमल की थी, तो transfer RNA और ribosome उस information को decode करते हैं, और protein बनाते हैं, अगर protein synthesis की बात करें, तो वो मबनी है दो process पर, पहला process है transcription और दूसरा process है translation, अगर हम transcription की बात करें, तो transcription का अमल nucleus में होता है, transcription में होता क्या है, कि आपके DNA से messenger RNA बनता है, यानि के DNA के पास जो information है, वो आपके messenger RNA में copy हो जाती है, ठीक है, अब transcription भी further तिन process में divide है, initiation, elongation, termination, अब आपका DNA के पास जो information थी, वो messenger RNA में code हो गई है, वो information messenger RNA carry करता है, और फिर nucleus से निकल कर messenger RNA जाता है, साइटो प्लाजम में, साइटो प्लाजम में वो राइबोसम जाता है अटेच होता है, और वहाँ पर translation का process होता है, translation पर आपाया आते हैं, translation में क्या होता है, कि जो information DNA के पास मौझूद थी, जो उस नए information messenger RNA पर भेजी, और वो messenger RNA DNA के information लेकर आपके साइटो प्लाजम में, साइटो प्लाजम में, transfer RNA और ribosomes मिलकर उसको decode करते हैं, मतलब messenger RNA को decode करते हैं, और messenger RNA के पास मौझूद information है, उसके मताबग वो protein बनाते हैं, अब ribosomes की बात करें, तो ribosomes बना हुआ है, ribosomal RNA और protein से लेकर, इसी को आप इस picture के दिले समझे, DNA से बनता है RNA, और RNA से बनता है protein, DNA से जब बनता है DNA के पास, वो information code होती है RNA में, इस process को कहता है transcription, ठीक है, अब RNA, जोकि messenger RNA है, वो nucleus से निकल का cytoplasm में जाता है, cytoplasm में वो जुड़ता है ribosomes के साथ, यह ribosomes, और trans-warad ने मिलकर उसके recording करते हैं, और इसके मताबग protein synthesis करते हैं, यहां हम वीडियो को summarize करते हैं, तेक यह इस figure में, यह DNA है, यह nucleus है, यह nucleus है, है, यह cytoplasm है, यह DNA transcribe होता है, और RNA बनाता है, यह RNA बन गया है, यह RNA निकलाता है, मेसंजर RNA, यह इस nucleus से निकल कर, साइटपलादम में आता है, और साइटपलादम में जाकर ribosomes से attach होयाता है, यह ribosomes है, और इस जाके, यह messenger RNA attach हो गया है, ठीक है, यहां पर ribosome और transfer RNA मिलकर, उस messenger RNA पर मौझूद information को decode करता है, और यह routine बनाता है, यहां पर पूरी video समराज हो गई, अब अगली video में, हम पूरे transcription को cover करेंगे, और उस से अगली video में, इन्शाला हम translation को cover करेंगे, और इसके बाद मैं, comments के मताबक, वीडियो को तरतीब दूंगा, और नए video, आपके लिए लेकर आँगा, तो इसलिए bell icon को दबाहना मत पूलिए, और subscribe कीजिए, तक कि आप तक यह हमारी information पहुँच सके, जज़ा करदा रहें। कर तक यह हमारी आपके लेकर लेकर आपके, अपके लेकर शोपबदी आपके लेकर रहें।